नमस्ते, मैं हूं भावना प्रियदर्शिनी और आप देख रहे हैं द panchayat. PAYAGRAJ में हुए एक जघन्य हत्याकांड में दलित परिवार के चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया और परिवार की नाबालिग लड़की के साथ बलात्कार किए जाने की बात सामने आई है। हालांकि सभी लोगों के शव बीते कल सुबह घर पर ही मिले हैं। यह परिवार दलित समुदाय से संबंध रखता है और यह भी बात सामने आ रही है कि मरने वालों में नाबालिग लड़की के साथ ही 10 साल का लड़का भी है। लड़की का शव घर के अंदर मिला है, जबकि बाकी लोगों के शव आंगन में मिले हैं। अब इस घटना के बाद मृतकों के परिजनों ने एक पड़ोसी परिवार पर घटना को अंजाम देने का आरोप लगाया है और यह परिवार स्वर्ण समुदाय से ताल्लुक रखता है। पुलिस ने मामले में हत्या और दुष्कर्म की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर दिया है। इसमें 11 लोगों को नामजद किया गया है और साथ ही कुछ लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में भी लिया गया है। खबर यह भी आई है कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा पीड़ित परिवारों से मिलने जा रही हैं। आगे की सूचना देते हुए पुलिस ने कहा है कि मारे गए लोगों के शरीर पर धारदार हथियार के निशान हैं। परिवार से जुड़े एक सदस्य ने मीडिया को बताया कि इन लोगों का स्वर्ण समुदाय के एक शख्स के साथ जमीन को लेकर विवाद चल रहा था और सितंबर में इन लोगों पर हमला भी हुआ था, लेकिन पुलिस इस मामले में समझौता कराने के लिए दबाव बना रही थी। उन्होंने कहा कि पुलिस के लोग हमला करने वाले अभियुक्तों के घर आते जाते थे और स्थानीय इंस्पेक्टर ने भी हमसे समझौता करने के लिए कहा था। उन्होंने आगे बताया कि इक्कीस सितंबर को पीड़ित परिवार को पीटा गया था, लेकिन इस मामले में एक हफ्ते बाद एफआईआर दर्ज की गई थी। इसके बाद उल्टा पीड़ित परिवार के खिलाफ ही एफआईआर दर्ज कर दी गई थी। इस पर PAYAGRAJ पुलिस के प्रमुख सर्वश्रेष्ठ त्रिपाठी ने कहा है कि ऐसा लगता है कि मृतकों के सिरों पर कुल्हाड़ी से वार किया गया। शुरुआती जांच में पता चला है कि पहले ही मृतक परिवार की ओर से 2019 और 2021 में कुछ लोगों के खिलाफ जमीन के एक विवाद को लेकर एससी एसटी एक्ट में मुकदमा दर्ज कराया गया था। उन्होंने कहा था कि मामले में कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अब जब ऐसी घटना सामने आई है तो परिजनों का उस स्वर्ण समुदाय पर संदेह करना जायज है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।